मुनिया अचानक उसे देखकर चौंक गई। तभी अमर सिंह उसके करीब आया और उसे बेड पर धकेल कर उसके दोनों हाथों की कलाइयों को जोर से पकड़ लिया। उसकी पकड़ से मुनिया की कलाइयों में दर्द होने लगा। मुनिया गुस्से में बोली, मेरा हाथ छोड़ो, अभी मेरा मन नहीं है यह सब का। अब अमर सिंह मुनिया को घूरते हुए उसकी कलाइयों को और जोर से दबाने लगा, जिससे मुनिया की चीख निकल गई। अमर सिंह हंसते हुए कहने लगा, आज तुझे अपनी औकात समझ में आई तो हम लोगों के लिए सिर्फ एक खिलौना है जिसे हम जब चाहे खेलें और जब चाहे फेंक दें, समझी? आजकल तूने मेरे बाप पे अपना जादू किया हुआ है, वो बस चार दिन की चांदनी है, फिर उसे कोई और कच्ची कली मिल जाएगी और वो तुझे भी इस घर की और औरतों की तरह आसमान से जमीन पर फेंक देगा। मैं मुनिया हूँ, मुनिया कहने लगी। मुनिया जिसे उठाकर फेंकना इतना आसान नहीं। कहते हुए मुनिया ने अमर सिंह को इतनी जोर से लात मारी कि वो तड़प उठा। उसकी पकड़ ढीली होते ही मुनिया बेड से फुर्ती से उतर गई और बेड की बगल में टेबल पर रखे चाकू को उठाकर अमर सिंह की तरफ लहराते हुए बोली, आ अब पकड़ना मुझे, अभी तो बड़ा मर्द बना फिर रहा था। अमर सिंह वहां से भागते हुए बोला, तुझे बाद में देखता हूँ। मुनिया और बिमला जी को की देखभाल की वजह से मोहिनी अब पहले से काफ़ी अच्छा महसूस कर रही थी। उसका अंतिम महीना चल रहा था, जिस वजह से मुनिया उसके पास ही ज़्यादा वक्त रहती थी। एक दिन अचानक मोहिनी को तेज दर्द होने लगा। वो दर्द में चीखने लगी। मुनिया को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, इसलिए वो बिमला जी को बुलाने चली गई। मुनिया घबराते हुए कहने लगी, माँ पता नहीं मोहिनी दीदी को क्या हो गया है, वो दर्द से चीख रही हैं। बिमला जी बोली, अरे बेटा घबराओ मत, उसकी डिलीवरी का वक्त आ गया है, इसलिए उसे दर्द हो रहा है। मैं अभी दाई माँ को बुलवाती हूँ। बिमला जी ने मुनिया को मोहिनी के पास रहने को बोलकर एक नौकरानी को दाई माँ को बुलाने के लिए भेज दिया और खुद डिलीवरी के समय जरूरत पड़ने वाली चीज़ें जुटाने के साथ भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे भगवान, इस बार मोहिनी को एक बेटा दे दो ताकि उसे भी अपने बच्चे को सीने से लगाने का मौका मिल जाए। एक माँ के लिए अपने बच्चे को खोने से ज़्यादा भयानक कुछ नहीं होता। तभी कजरी बिमला जी को आकर बोली, मालकिन दाई माँ आई हैं। बिमला जी बोली, तो इन्हें लेकर मोहिनी के कमरे में जा, मैं अभी आती हूँ। कजरी दाई माँ और दाई माँ को जो मोहिनी के पास ले गई, बिमला जी भी उसके पीछे आ गई। मुनिया यह सब देख नहीं पा रही थी, इसलिए वो बाहर बैठकर बच्चे होने का इंतजार कर रही थी और साथ ही मोहिनी और उसके बच्चे की सलामती के लिए भगवान से दुआ भी मांग रही थी। थोड़ी देर बाद कजरी और दाई माँ कमरे से बाहर आई। दोनों के उदास चेहरे देखकर मुनिया को घबराहट सी होने लगी। मुनिया बोली, कजरी दीदी क्या हुआ? मोहिनी दीदी और बच्चा ठीक तो है ना? कजरी भीगी पलकों से बोली, दोनों ठीक हैं बहुरानी, बाकी। मुनिया बोली, फिर आप लोग क्यों उदास हैं? कजरी बोली, बड़ी बहू रानी को जो लड़की हुई है। मुनिया बोली, क्या? तो कजरी बोली, हाँ बहुरानी, इसी खातिर बड़ी बहुरानी अपनी बेटी का सीने से लगा के रो रही हैं। मुनिया मोहिनी के पास भागते हुए गई। उसने देखा बिमला जी और मोहिनी दोनों रो रहे थे। मुनिया मोहिनी से उसकी बच्ची लेकर उसे दुलारते हुए बोली, तू तो बड़ी सुंदर है, बिल्कुल मेरे पर गई है। मोहिनी हाथ जोड़कर मुनिया से बोली, मुनिया प्लीज मेरी बेटी को बचा लो, मैं इसके बिना मर जाऊंगी। मुनिया मोहिनी को उसकी बच्ची देकर बोली, आप चिंता मत कीजिए, मेरे होते हुए इसे कुछ नहीं हो सकता। इसे बचाने के लिए मेरी जान भी चली जाएगी तो मैं पीछे नहीं हटूंगी। उस तरफ आते तेज कदमों की आहट सुनकर मोहिनी रोते हुए अपनी बेटी को अपने आंचल में छुपाने लगी। मुनिया ने जल्दी से दरवाजा बंद कर दिया। तभी अमर सिंह दरवाजे पर जोर जोर से लात मारते हुए चिल्लाया, मुनिया दरवाजा खोलो वरना तुम्हें भी जान से मैं मार दूंगा। मुनिया बोली, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी, तुम्हें जो करना है कर लो। अमर सिंह बोला, तुमने दरवाजा नहीं खोला तो मैं दरवाजा तोड़ दूंगा। बिमला जी मुनिया से कहने लगी, बिटिया दरवाजा खोल दे, नहीं तो यह तुझे भी मार देगा। मुनिया बोली, चाहे कुछ भी हो जाए माँ जी, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी। अमर सिंह कहने लगा, ठीक है तो फिर मैं दरवाजा तोड़ देता हूँ। इतना कहकर अमर सिंह ने अपने आदमियों को आवाज़ लगाई और उन्हें दरवाज़ा तोड़ने का इशारा किया। अमर सिंह के आदमी लोहे के हथियारों से दरवाजे पर हमला करने लगे, जिसकी आवाज़ से मोहिनी के साथ साथ बिमला जी भी डर गईं। पर मुनिया निडर मोहिनी की बगल में बैठी उसे हिम्मत दे रही थी। कुछ ही मिनटों के बाद टूटा हुआ दरवाज़ा जमीन पर पड़ा हुआ था और अमर सिंह घर के अंदर आ चुका था। अमर सिंह जैसे मोहिनी का बच्चा लपकने के लिए आगे बढ़ा, मुनिया जो मोहिनी के आगे खड़ी हो गई, जिससे अमर सिंह का गुस्सा और बढ़ गया। उसने मुनिया को दीवार की तरफ धकेल दिया। दीवार से सर पे चोट लगने के कारण मुनिया के सिर से खून आने लगा और वो वहीं बेहोश हो गई। बिमला जी मुनिया के चेहरे पर पानी की छींटें मारकर उसे उठाने लगी। मौके का फायदा उठाकर अमर सिंह मोहिनी से उसका बच्चा छीनकर जाने लगा। तभी मोहिनी अमर सिंह के कंधे पे लगा बंदूक छीनकर उस पर तानते हुए बोली, मेरी बेटी को छोड़ दो वरना आज मैं तुम्हें जान से मार दूंगी।
अमर सिंह हंसते हुए कमरे से बाहर निकलते हुए बोला, तू मुझे गोली मारेगी? कभी बंदूक उठाया भी है तूने? तभी मोहिनी ने अमर सिंह पर गोली चला दी जो उसके कंधे से जा कंधे में जाकर लगी। अमर सिंह ने तिल बिलाकर बच्ची को जमन जमीन पर पटक दिया और फिर अपने एक आदमी से बंदूक लेकर मोहिनी पर अंधाधुंध गोलियां चला दी, जिसे सुनकर बिमला जी डरकर मुनिया को पकड़कर बैठ गई। कुछ बाद ही मोहिनी भी बेड पर लहूलुहान पड़ी हुई थी। अमर सिंह अपने आदमियों से बोला, माँ और बेटी को एक साथ जमीन में ले जाकर दफना दो। बिमला जी हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, अमर प्लीज ऐसा मत करो, मोहिनी की बच्ची मुझे दे दो। वह कहने लगा, अभी देता हूँ। कहते हुए अमर सिंह ने एक गोली बच्ची के सीने में उतार दी। फिर अपने आदमियों से बोला, माँ और बेटी की लाश को ठिकाने लगा दो। बिमला जी गिड़गिड़ाती रहीं, पर वो लोग दोनों लाशों को उठाकर वहां से ले गए। बिमला जी रोते हुए मुनिया को फिर से उठाने लगी, पर जब कोई फायदा नहीं हुआ तो कजरी की मदद से मुनिया को उसके कमरे में ले आई और डॉक्टर को फोन कर दिया। थोड़ी देर बाद जो डॉक्टर आया, डॉक्टर ने मुनिया का चेकअप करके उसे इंजेक्शन लगाया, जिससे मुनिया को धीरे धीरे होश आने लगा। मुनिया होश में आते ही चीखते हुए बोली, मोहिनी दीदी और उनकी बेटी कहाँ है? डॉक्टर ने मुनिया से कहा, शांत हो जाइए, इतना स्ट्रेस लेना आपके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि आप माँ बनने वाली हैं। मुनिया बोली, क्या? डॉक्टर ने कहा, हाँ, अब आप अपना अच्छे से ख्याल रखिए। डॉक्टर बिमला जी को दवा की जो दवा समझा कर जो चला गया। उसके जाते ही मुनिया बिमला जी से कहने लगी, माँ, मोहिनी दीदी और उनकी बेटी कैसी हैं और मैं यहाँ कैसे आई? बिमला जी ने अपनी गर्दन झुकाकर बोली, तू अब अपना ख्याल रख, दूसरों की चिंता मत कर। मुनिया घबराते हुए बोली, मुझे सच सच बताइए माँ, सब ठीक तो है ना? बिमला जी रोते हुए बोली, कुछ ठीक नहीं है बेटी, अमर ने मोहिनी और उसकी बच्ची को मार दिया, उसकी लाश उठाकर ले गए। मुनिया रोते हुए कहने लगी, आप झूठ बोल रही हैं ना माँ जी, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। मैंने मोहिनी दीदी से वादा किया है कि मैं उनकी बच्ची को बचाऊंगी। बिमला जी मुनिया को अपने सीने से लगाकर बोली, मत रो मेरी बच्ची, तुझे तो खुश होना चाहिए। मोहिनी और उसकी बच्ची को इस नरक से आज़ादी जो मिल गई है। अब उन दोनों माँ बेटी को पल पल इस हवेली के अंदर नहीं तड़पना पड़ेगा। वो उन्हें निजात मिल गई इस नरक से मेरी बच्ची। मुनिया को बिमला जी ने बहला फुसलाकर सुला दिया और खुद अपने ख्यालों में खो गई। जब से वो इस हवेली में आई हैं, तब से अब तक कितनी औरतों पर जुल्म हुआ है, कितनी ने अपनी जान गंवानी पड़ी है। आज मोहिनी के साथ जो हुआ वो सबसे भयानक था। उसने खुद पर शर्म आ रही थी, क्योंकि एक तरफ मुनिया थी जो मोहिनी के लिए अपनी जान देने को तैयार थी और दूसरी तरफ बिमला जी जो सब कुछ एक पाषाण की तरह देखती रह गई।
सुमेर सिंह की कड़कदार आवाज़ सुनकर वो अपने ख्यालों के बाहर आई। सुमेर सिंह ने उन्हें कमरे से बाहर जाने का इशारा किया तो बिमला जी बोली, मुनिया की तबीयत ठीक नहीं है, वो पेट से है, आज तो उसे आराम करने दीजिए। सुमेर सिंह बोले, वो क्या पहली औरत है जो पेट से है? आज तक इस घर में हर औरत के साथ ये सब हुआ है और होता रहेगा। तुमने इसमें पड़ने की कोशिश की तो बहुत बुरा होगा, अब जाओ यहाँ से। बिमला जी ने एक बार मुनिया को देखा और फिर कमरे से बाहर चली गई। उसके जाते सुमेर सिंह ने दरवाज़ा बंद किया और मुनिया के जो पास आकर बैठ गए। मुनिया की नींद टूट गई। सुमेर सिंह कहने लगा, तो तुम उठ गई मुनिया, अब मुझे खुश करो और मेरे साथ अपना साथ दो। मुनिया उठने की कोशिश करने लगी पर उठ नहीं पा रही थी। मुनिया बोली, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे बहुत कमजोरी लग रही है। सुमेर सिंह बोला, तो फिर क्या हुआ? मुनिया को बेड पर लिटाकर सुमेर सिंह जो कहने लगा, तुम्हें कमजोरी लग रही है तो लेटी रहो। सुमेर सिंह के जाने के बाद मुनिया रोने लगी। आज वो खुद को मोहिनी की तरह बेबस महसूस कर रही थी। बच्चे के गर्भ होने का एहसास कहाँ औरत को संपूर्णता का एहसास कराता है और यहाँ गर्भवती होना किसी सजा से कम नहीं था। एक तो बच्चे के गर्भ में आने के बाद शरीर में बहुत से बदलाव होने लगते हैं। कभी अचानक से मितली आने लगती है तो कभी थकान महसूस होने लगती है। पर यहाँ इन सब चीज़ों की किसी को कोई मतलब नहीं था। उन्हें तो सिर्फ अपनी भूख मिटानी थी, वो भी हर हाल में। मुनिया सोचने लगी, उसे बेटा या बेटी कुछ भी हो, उसे दोनों तरफ से ही हारना है, क्योंकि बेटा होगा तो इन लोगों की जगह ऐसा ही बन जाएगा और औरतों पर जुल्म करेगा। बेटी होगी तो ये लोग उसे मार देंगे। इन्हीं सब सोचों में उसका वक्त गुजर रहा था। वो बहादुर सी दिखने वाली मुनिया कहीं खो सी गई थी। उसकी जगह एक खामोशी सी मुनिया ने ले ली थी, जो हर पल एक डर के साए में जीती थी। बिमला जी उससे बात करने की कोशिश करती पर सब बेकार जाता। मुनिया ने अपने चारों ओर एक अदृश्य दीवार बना ली थी, जिसमें वो हर पल अपनी सोच में डूबी रहती थी। एक दिन मुनिया उदासी अपने कमरे में बैठी इन्हीं ख्यालों में खोई हुई थी कि किसी ने दरवाजे आ खटखटाया। मुनिया ने कहा, अंदर आ जाइए। मुनिया को लगा कजरी है, इसलिए उसने दरवाजे के बिना तरफ देखे ही कह दिया। तभी एक आकृति कमरे में आई। उसने मुनिया के पैर छू लिए। मुनिया ने चौंक कर उस आकृति की तरफ देखा। वो कोई हट्टा कट्टा नौजवान था। मुनिया अभी उससे कुछ पूछती, इससे पहले वो नौजवान बोले, अरे इतना परेशान मत होइए, मैं आपके बारे में सब कुछ जानता हूँ। मुनिया बोली, पर मैं आपको नहीं जानती। वो नौजवान बोला, आप मुनिया हैं ना? मुनिया बोली, हाँ। वो नौजवान कहने लगा, मैं आदित्य, आपका एक लौता देवर। अब कुछ याद आया?
माँ जी का बेटा? मुनिया एकदम से बोली। बोला हाँ आदित्य, बिल्कुल सही पहचाना आपने। आदित्य कहने लगा, माँ ने आपके बारे में जितना बताया सब कम लग रहा है। आपसे मिलकर मैं बता दूं कि मैं अब चाचा बनने वाला हूँ। मुनिया उदासी से बोली, हाँ। आदित्य बोला, आप उदास क्यों हो गई? मैंने कुछ गलत कह दिया क्या? मुनिया बोली, नहीं, बस अपनी किस्मत पर हंस रही हूँ। माँ ने सही कहा था। आदित्य बोला, आप बिल्कुल भी इस हवेली के मर्दों जैसे नहीं हो आदित्य। मुनिया कहने लगी। आदित्य बोला, आप उदास क्यों हो गई? प्रेगनेंसी में उदास होना बच्चे के लिए अच्छा नहीं होता, बच्चे का स्वभाव वैसे ही हो जाएगा। तो मुनिया बोली, उदास ना हूं तो क्या करूं आदित्य, भगवान ने मुझे ऐसे दोराहे पर खड़ा कर दिया है कि आगे बढ़ने का कोई रास्ता ही नजर नहीं आ रहा। मुनिया अपने मन ही मन कहने लगी। मुनिया कहने लगी, आप माँ जी से मिले? आदित्य बोला, अभी कहाँ, सीधा आपके पास आया हूँ। अच्छा अब मैं चलता हूँ, आप आराम कीजिए। इतना कहकर आदित्य कमरे से चला गया। तो मुनिया सोचने लगी, सच कहती थी माँ, आदित्य बिल्कुल अलग है इस घर के मर्दों से। माँ का त्याग सही मायने में सफल है। मैं भी अपने बेटे को बाहर भेज दूंगी, पर अगर बेटी हुई तो नहीं, मुझे बेटी नहीं हो सकती। अगर इन लोगों ने मेरी बेटी के साथ कुछ किया तो मैं अपनी जान दे दूंगी। मुनिया अब अपने आप से ही खुद अकेली बैठी हुई अपने आप से बातें कर रही थी कि क्या करेगी और क्या नहीं करेगी, यही उसके दिमाग में चल रहा था। जैसे ही आदित्य बिमला जी के कमरे में पहुंचा तो उनके पैर छूने लगा। बिमला जी उसे देखकर खुश कम परेशान ज्यादा हो गई। कहने लगी, सदा खुश रहो मेरे बच्चे, तुझे मेरी भी उम्र लग जाए। बिमला जी अपनी परेशानी छुपाते हुए आदित्य को गले लगाकर बोली थी। आदित्य बैठते हुए बोला, पर माँ आपका चेहरा तो कुछ और ही बोल रहा है। बिमला जी उसके बगल में बैठते हुए बोली, अच्छा कौन माँ अपने बेटे को देखकर खुश नहीं होगी? आदित्य बोला, पता नहीं, पर मैंने आपका चेहरा और हाव भाव पढ़ा तो मुझे लग रहा है कि आप मुझे अचानक देखकर परेशान हैं। बिमला जी बोली, अच्छा बड़ा आया चेहरा पढ़ने वाला, यह सब कुछ नहीं होता, मैं तो बहुत खुश हूँ बेटा तेरे आने से। आदित्य बोला, अच्छा मुझे बहलाइए मत, साइकोलॉजी की पढ़ाई कर रहा हूँ, इतना तो समझ आता ही है। वैसे नहीं बताना चाहती तुम, कोई बात नहीं, मैं खुद पता लगा लूँगा। वैसे भी मैं पूरे दो महीने आपके साथ बिताने आया हूँ। बिमला जी बोली, क्या? पर तेरी पढ़ाई डिस्टर्ब होगी ना बेटा, मैंने पहले ही बोला था ना कि मैं मिलने आऊँगी, फिर तू क्यों आया बेटा?
आदित्य बोला, उसकी आप चिंता मत कीजिए माँ, मेरी छुट्टी है तो सोचा इस बार आपको और इस हवेली को अच्छे से जान लूं। मुझे परिवार का प्यार महसूस करना है। मेरे सारे दोस्त अपने परिवार के लोगों की बातें करते रहते हैं और मैं बस आप लोगों के बारे में सोचता ही रहता हूँ, इसलिए इस वक्त का तो मैं भरपूर फायदा उठाने वाला हूँ। मैं भी तो जानूं आपने इस हवेली में कितने राज छुपा रखे हैं। बिमला जी सोच में पड़ गईं कि आदित्य को यह सब बात पता चल जाएगी तो वो क्या जवाब देंगी। उसे ही उन्होंने इतने साल क्यों ये सब सहा और शहर में क्यों बचपन से वो पला बड़ा है। उसे क्या पता कि इन जमींदारों ने पैसे से पुलिस और गांव के लोगों का मुंह बंद कर रखा है। अब वो अकेली किस किस से लड़ेंगी। आदित्य ने अपनी माँ को सोच में गुम देखा तो हंसते हुए बोला, मैं तो मजाक कर रहा था माँ, आप तो सच में सीरियस हो गई। अरे मुझे कुछ खिलाइएगा या आज भूखे ही रखना है? बिमला जी बोली, ओ मैं तो तुझे देखकर खुशी में सब कुछ भूल गई थी बेटा, बस अभी लाती हूँ खाना, तू तब तक फ्रेश हो जा। इतना कहकर बिमला जी किचन की ओर चली गई। पता नहीं क्या बात है, आदित्य सोचने लगा। माँ मुझे देखकर परेशान हो गई थी और मुनिया भाभी भी उदास लग रही थी। कुछ तो है जो सब मुझसे छुपा रहे हैं। आदित्य अपने आप से ही बातें कर रहा था। तभी उसके पिता सुमेर सिंह कमरे में आए, जिन्हें देखकर वो उनके पैर छूने के लिए झुका। सुमेर सिंह ने अपनी कड़कदार आवाज में बोले, ये क्या कर रहा है तू? तू मेरा खून है, ऐसे किसी के पैर छूना तुम्हें शोभा नहीं देता। ये हाथ अगर उठते हैं तो बस बंदूक चलाने के लिए, समझे? आदित्य को कुछ समझ नहीं आया था, पर उसके सामने बोलने की हिम्मत भी आदित्य में नहीं थी। तभी बिमला जी खाने की थाल लेकर आ गई। सुमेर सिंह को देखकर बिमला जी के चेहरे का रंग उड़ गया, जिसे आदित्य ने देख लिया, पर फिर भी वो अनजान बना रहा। सुमेर सिंह बिमला जी को डांटते हुए बोला, तुम्हारी वजह से मेरा बेटा ऐसा हो गया है। किसी के आगे झुकना हमारी शान के खिलाफ है और यह है कि पैर छू रहा है, पर कोई नहीं, हम इसे अपनी तरह बना लेंगे। बिमला जी को जवाब देती उससे पहले सुमेर सिंह कमरे से बाहर निकल गया। आदित्य बोला, माँ ये पापा क्या बोल रहे थे? बड़ों के पैर छूना किसी के शान के खिलाफ कैसे हो सकता है? तो बिमला जी बोली, बेटा तुम्हारे पापा गांव से बाहर नहीं निकले हैं ना, इसलिए इनकी सोच ऐसी है, पर धीरे धीरे इन्हें समझ आ जाएगा वो गलत है और तू सही। अब तू ये सब छोड़ और खाना खा ले। बिमला जी अपने हाथों से निवाला खिलाते हुए आदित्य से बोली।
और अब धीरे धीरे दिन बीत रहे थे, पर आदित्य को कुछ भी पता नहीं चला, पर उसे कुछ तो जरूर हो, हो गया था शक कि कुछ तो है। वो न चाहते हुए भी मुनिया की तरफ खिंचा जा रहा था। मुनिया की जो बातें करना, उसका मुस्कुराना सब मुनिया का दीवाना बना रहा था। वो जानता था कि ये सब गलत है क्योंकि मुनिया उसकी भाभी है, इसलिए वो जितना हो सके उससे दूरी बनाने लगा। एक दिन वो ऐसे ही हवेली में घूम रहा था। उसने देखा सुमेर सिंह मुनिया के कमरे की तरफ जा रहे थे। आदित्य को पहले लगा कि सुमेर सिंह मुनिया से कुछ बात करने गए हैं, पर कुछ देर बाद जब वो वापस नहीं आए तो भी मुनिया के कमरे की तरफ वो बढ़ गया। वहां पहुंचकर उसने देखा कि मुनिया के कमरे का दरवाजा बंद है और कमरे के अंदर से सुमेर सिंह की आवाज आ रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था ऐसा कौन सा काम है जो सुमेर सिंह मुनिया के साथ बंद कमरे में करते हैं। इस बात का जवाब वो मुनिया से नहीं पूछ सकता था, इसलिए वो सीधा अपनी माँ के पास गया। बिमला जी अपने कमरे में बैठी बाल संवार रही थी। तभी आदित्य बोला, माँ मुझे आपसे बात करनी है। बिमला जी बोली, अपना बाल संवारना छोड़कर आदित्य की तरफ मुड़ी और बोली, अपने बेटे का चेहरा देखकर थोड़ा उन्हें अजीब लगा, पर फिर खुद को शांत करके बोली, पहले बैठ जा बेटा, फिर पूछना क्या पूछना है। आदित्य बिमला जी की बगल में जाकर बैठ गया और बोला, माँ आज मैंने जो देखा उस पर मुझे यकीन नहीं हो रहा, इसलिए आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। बिमला जी बोली, हाँ पूछना बेटा, क्या पूछना है? आदित्य बोला, माँ मैंने मुनिया भाभी के कमरे में पापा को जो घुस कर दरवाज़ा बंद करते देखा, ऐसा कौन सा काम है जो पापा दरवाज़ा बंद करके करते हैं? बिमला जी बोली, बेटा ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। आदित्य बोला, ठीक है तो माँ यही बात अब बोलिए कि ठीक यही बात अब बोलिए। आदित्य बिमला जी के हाथ को अपने सर पर रखकर बोला, बताइए ना माँ, मेरे सिर पर हाथ रखकर बोलिए। बिमला जी बोली, तुम बेकार की बातों पर क्यों अड़ रहे हो बेटा? आदित्य बोला, आज आप मुझे बहला नहीं सकती माँ, आपको मेरी कसम सब कुछ सच सच बता दीजिए। बिमला ने मजबूरन आदित्य को सब कुछ बता दिया। आदित्य यह सब सुनकर गुस्से में बोला, मुनिया भाभी के साथ इतना कुछ हो रहा है और आप खामोश हैं। बिमला जी बोली बेबसी से, खामोश रहने के अलावा बेटा हम लोग कर भी क्या सकते हैं। मोहिनी ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई तो उसे मौत के घाट उतार दिया तेरे भाई ने। तू भी इन सबसे दूर रहा है क्योंकि पुलिस भी इनके इशारों की गुलाम होती है बेटा। आदित्य बोला, मैं मुनिया भाभी को इन सबसे आज़ाद करके रहूँगा, चाहे इसके लिए मुझे अपनी जान की बाजी लगानी पड़े। बिमला जी कहती हैं, पर तू मुनिया को आज़ाद करके कर भी क्या लेगा, वह एक बच्चे की माँ है, उसे कौन अपनाएगा, क्योंकि वह एक बच्चे को जन्म देने वाली है।
आदित्य कहने लगा, मैं मुनिया के बच्चे को अपना नाम दूंगा माँ, क्योंकि मैं उन्हें पहली नज़र से ही पसंद करने लगा था। दिल करता था कि बस उन्हें देखता रहूं ऐसे ही उम्र भर। पर यह सोचकर कि भैया की पत्नी है, मैंने अपने अरमानों को अपने दिल में दबा लिया। पर अब सच्चाई जानने के बाद मुझे जो उन्हें अपना बनाने से कोई नहीं रोक सकता। बिमला जी आदित्य का हाथ अपने सर पर रखकर कहने लगी, तुझे मेरी कसम बेटा, जो ऐसा कुछ करने का सोचा तो इन लोगों को नहीं जानता। ये अपनी झूठी शान के लिए तुझे भी मारने से पीछे नहीं हटेंगे। मुनिया शादीशुदा है, उसके बारे में सोचना भी पाप है। आदित्य बड़ी मायूसी से बोला, आपने कसम दी है माँ तो मैं तोड़ूंगा नहीं, पर माँ मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। आप इतनी स्वार्थी कैसे हो सकती हैं? आदित्य माँ की दी कसम की वजह से मुनिया से और दूर रहने लगा और उसके दिल में मुनिया के लिए प्यार और सहानुभूति और बढ़ गई। भले ही मुनिया जुबान से कुछ नहीं कहती थी, पर उसकी आंखों सब दर्द बयान कर देती थी। एक दिन मुनिया अपने कमरे में बैठी कोई किताब पढ़ रही थी, तभी बिमला जी उसके करीब बैठकर उसे देखने लगी। कहने लगी, मुनिया ऐसे क्या देख रही है? तो बिमला जी बोली, कुछ नहीं, बस तुझे देखकर अपना बीता हुआ कल याद आ जाता है। एक बात पूछूं? मुनिया बोली, हाँ पूछिए ना माँ जी। बिमला जी बोली, अगर आदित्य जैसा कोई लड़का तुमसे प्यार करता हो और तुम्हें इस नरक से आज़ाद करके तुम्हारे साथ नई जिंदगी बिताना चाहता हो, तो क्या तुम उसके साथ अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करना चाहोगे? मुनिया बोली, पहली बात तो ये कि आदित्य जी जैसा लड़का ये जानते हुए कि मेरा ससुर ही मेरे साथ रोज बलात्कार करता है, मुझे क्यों अपनाना चाहेगा? और दूसरी बात ये माँ जी, मैं अपनी वजह से किसी की जान खतरे में नहीं डाल सकती, पर यह सब आप क्यों पूछ रही हैं? बिमला जी बोली, बस ऐसे ही बेटा। अच्छा ये बता, कौन सी किताब पढ़ रही है? मुनिया उदासी से बोली, गीता पढ़ रही हूँ माँ जी, बाबूजी ने दिया था। सब कहते हैं गर्भ अवस्था में जब जैसी किताबें हम पढ़ते हैं हमारी संतान पर भी वैसा ही असर होता है। पर पता नहीं माँ, मेरे बच्चे की किस्मत में भगवान ने क्या लिखा है। बिमला जी बोली, ऐसा क्यों सोच रही है मुनिया, देखना तेरे साथ सब कुछ अच्छा ही होगा। मुनिया बोली, माँ जी आप भी मुझे झूठा दिलासा दे रही हैं, जबकि सच आप भी जानती हैं। बिमला जी के पास मुनिया की बातों का कोई जवाब नहीं था, क्योंकि उन्हें पता था मुनिया की बातों में सच्चाई थी। जैसे जैसे प्रसव का दिन नज़दीक आ रहा था, मुनिया की तबीयत और खराब हो रही थी। ऐसे ही एक दिन मुनिया को तेज दर्द हो रहा था और बिमला जी उसके पेट पर गर्म पानी की सिकाई कर रही थी कि तभी सुमेर सिंह कमरे में दाखिल हुआ। बिमला जी उसे देखकर बोली, मुनिया का आखिरी महीना चल रहा है, उसे दर्द भी हो रहा है, उसे आराम करने दीजिए।
सुमेर सिंह बोला, तू बताएगी मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, चल जा यहाँ से। सुमेर सिंह ने मुनिया से बिमला जी को अलग कर दिया। बिमला जी सुमेर सिंह के पैर पकड़कर रोते हुए बोली, मुनिया को बख्श दीजिए वरना वो मर जाएगी, उसके बदले में आप मेरे साथ चलिए। सुमेर सिंह बिमला जी को धक्का देकर कहता है, तेरे में वो बात कहाँ जो मुनिया में है, अब जा यहाँ से। आदित्य बाहर खड़ा था। सुमेर सिंह की बातें सुनकर गुस्से में उसका खून खोल रहा था, पर माँ की कसम के आगे मजबूर था। जब उसने अपनी माँ को जमीन पर गिरे देखा तो उससे रहा नहीं गया और वो अपनी माँ के पास आकर उन्हें उठाते हुए बोला, अरे क्यों रो रही हैं आप? ये पहली बार तो नहीं हो रहा, कितनी औरतों ने यहाँ दम तोड़ा है, एक और सही, ऐसे भी आप मुनिया की माँ नहीं सास हैं, उनके मर जाने से कुछ बदलेगा नहीं माँ, फिर कोई और मुनिया आपके पति ले आएंगे। बिमला जी कहने लगी, अब मुझे मेरी नज़रों में और मत गिरा बेटा, मैं मुनिया को कुछ नहीं होने दूंगी। सुमेर सिंह हंसते हुए बोला, तो, तो क्या कर लेगी तू? बिमला जी को बिना कुछ बोले तेजी से कमरे से बाहर निकल गई। सुमेर सिंह बेहाई से आदित्य के सामने मुनिया का जो जबरदस्ती करने लगा, तभी आदित्य ने उसे जोर से धक्का देकर जमीन पर धकेल दिया। सुमेर सिंह गुस्से में आदित्य पर झपटा कि तभी बिमला जी बंदूक लिए कमरे में आई और सुमेर सिंह पर तानते हुए चिल्लाकर बोली, दोनों को छोड़ दे वरना मैं गोली चला दूंगी। सुमेर सिंह आदित्य का गला दबाकर बोला, तू मुझे मारेगी? हमेशा मेरे पैरों में पड़ी रहने वाली, तुझमें इतनी हिम्मत आ गई तो चला ना गोली। बिमला जी ने गुस्से में सुमेर सिंह के कंधे पर गोली मार दी, जिससे आदित्य ने सुमेर सिंह की जो पकड़ थी वो ढीली हो गई और आदित्य ने खुद को आजाद कर लिया। बिमला जी सुमेर सिंह के कुर्ते की पॉकेट की तरफ इशारा करके आदित्य से बोली, इनकी जेब में कार की चाबी है, उसे निकाल और मुनिया को लेकर भाग जा, मैं इन लोगों को देख लूंगी। आदित्य बोला, माँ आपको इन दरिंदों के पास छोड़कर मैं नहीं जाने वाला, या तो हम सब साथ जाएंगे या यहीं रहेंगे। बिमला जी बोली, बेटा तुझे मेरी कसम, मुनिया को बचा ले, मेरी जिंदगी में कुछ नहीं बचा, पर तुम दोनों की आगे की पूरी जिंदगी पड़ी है। आदित्य कहने लगा, आप चाहती हैं तो मैं मुनिया को लेकर इन सब से दूर चला जाऊंगा। गोली चलने की आवाज़ सुनकर अमर सिंह और उसके आदमी भागते हुए आए। तभी बिमला जी चीखते हुए बोली, सुमेर सिंह को जिंदा देखना चाहते हो तो हट जाओ रास्ते से। डर कर सब रास्ते से हट गए। आदित्य ने सुमेर सिंह की चाबी निकाली जेब से और मुनिया को कंधे पर उठा लिया। तभी बिमला जी सुमेर सिंह पर बंदूक ताने हुए कमरे से बाहर निकलने लगी। उनके पीछे आदित्य भी बाहर आ गया। फिर वो लोग घर के बाहर निकलने लगे। सुमेर सिंह की मौत के डर से कोई भी उनके रास्ते में नहीं आया। आदित्य ने कार की फ्रंट सीट पर मुनिया को बैठाया और खुद कार स्टार्ट करके हवेली से बाहर निकल गया।
सुमेर सिंह गुस्से में अपने आदमियों से बोला, ये कुछ नहीं कर सकती, तुम लोग जाकर उनका पीछा करो और उन्हें मौत के घाट उतार दो। बिमला जी बोली, कोई भी आगे बढ़ा तो तुम्हारा मालिक जान से हाथ धो बैठेगा। सुमेर सिंह बोला, तुम लोगों ने सुना नहीं मैंने क्या कहा? सुमेर सिंह के आदमी जैसे ही आगे बढ़े, बिमला जी ने दो गोली धड़ाधड़ सुमेर सिंह के सीने में उतार दी। सुमेर सिंह जमीन पर निढाल होकर गिर पड़ा। डर के मारे किसी की हिम्मत नहीं हुई बिमला जी का सामना करने की। जब बिमला जी को लगा कि आदित्य उन सबसे दूर जा चुका है तो वो जमीन पर वहीं बैठ गई। अमर सिंह बिमला जी से कहने लगा, वैसे आज जो तुमने किया है उसके लिए तो तुझे भी गोली मार देनी चाहिए, पर सुमेर सिंह को मारकर तूने मेरे फायदे का काम किया है, इसलिए तुझे मौत ना देकर कमरे में कैद रखना सही रहेगा। अमर सिंह ने अपने आदमी को आदेश दिया कि बिमला जी को ले जाकर स्टोर रूम में बंद कर दो और दो दिन इसे भूखे प्यासे रखना। उसके इतना कहते ही दो आदमी बिमला जी को उठाकर ले गए और उन्हें स्टोर रूम में बंद कर दिया। पर अब बिमला जी को संतोष था, उन्हें तसल्ली थी कि मुनिया इस नरक से हमेशा हमेशा के लिए आज़ाद हो गई है। उधर तनाव में होने की वजह से मुनिया की तबीयत और ख़राब होने लगी। डॉक्टर आदित्य जो उसे हॉस्पिटल लेकर गया डॉक्टर के पास। डॉक्टर ने जांच करने के बाद आदित्य से कहा, आपकी पत्नी का बीपी बहुत हाई है, लगता है बहुत स्ट्रेस में है। अगर कल तक इनकी हालत ठीक नहीं हुई तो हमें ऑपरेशन करके बच्चे को निकालना पड़ेगा, वरना माँ और बच्चे दोनों की जान को खतरा हो सकता है। आदित्य हाथ जोड़कर बोला, किसी भी तरह डॉक्टर साहब मेरे बच्चे और मेरी पत्नी को बचा लीजिए। डॉक्टर बोला, आप धैर्य रखिए, आपकी पत्नी और बच्चे को कुछ नहीं होगा। रात भर मुनिया को डॉक्टर की निगरानी में रखा गया। अगले दिन मुनिया ने एक प्यारी सी गुड़िया को जन्म दिया। जब मुनिया ने अपनी बच्ची को गोद में उठाया तो उसकी आंखों में आंसू आ गए, जिसकी वजह आदित्य जानता था, इसलिए वो मुनिया के आंसू पोंछते हुए बोला, बहुत आंसू बहा लिए मुनिया तुमने, अब तुम और नहीं रोओगी। मुनिया मुस्कुराते हुए कहने लगी, इतनी मेहरबानी की वजह जान सकती हूँ आदित्य जी? आदित्य बोला, मेहरबानी कैसी? देखा नहीं डॉक्टर ने क्या कहा है, आपकी पत्नी और बेटी दोनों बिल्कुल ठीक हैं, इसका मतलब तो तुम समझती हो ना? मुनिया अनजान बनने का नाटक करके बोली, नहीं। तो आदित्य वहीं घुटनों पर बैठ गया और अपनी रिंग मुनिया की तरफ बढ़ाकर बोला, मेरी अर्धांगिनी बनोगी? मुनिया ने नजरें झुकाकर रिंग लेकर बोली, हाँ। आदित्य ने मुनिया के गले से मुनिया को लगा लिया और दोनों ने मंदिर में जाकर शादी कर ली। दोनों अपनी शादीशुदा जिंदगी में बहुत खुश थे। मुनिया ने अब आदित्य के बच्चे को जन्म दिया। उनकी खुशी दुगनी हो गई। वक्त अपनी रफ्तार से गुजर रहा था। मुनिया और आदित्य की शादी को छह साल हो चुके थे। सब कुछ सही चल रहा था, पर एक अपराध बोध था जो मुनिया को रोज परेशान करता था।
अक्सर रोती गिड़गिड़ाती औरतों की आवाज़ों के साथ बिमला जी की आवाज़ आती थी कि मुनिया तू ही औरतों पर होने वाले जुल्म से एक दिन सबको बचाएगी। तो मुनिया की नींद उड़ा देती थी ये बातें। वो रात को चौंक कर उठ जाती थी। एक दिन मुनिया आदित्य से कहने लगी, देखिए आदित्य, मुझे गांव जाना है। पता नहीं सुमेर सिंह ने माँ के साथ क्या किया होगा। अमर सिंह और सुमेर सिंह ने कितनी औरतों की जिंदगी और बर्बाद की होगी। हर वक्त नींद में यही सपना, यही अपराध बोध ही मेरी वजह से कि माँ को कुछ हो ना गया हो, मेरी नींदें उड़ा देता है। अब ऐसे और नहीं जी सकती मैं, मुझे दोनों को सजा दिलाने के लिए गांव जाना पड़ेगा। आदित्य कहने लगा, तुम कहीं नहीं जाओगी और हमारे बारे में सोचो, हमारे बच्चों के बारे में सोचो मुनिया। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं अकेला इन बच्चों को कैसे संभालूंगा। मुनिया आदित्य के सामने हाथ जोड़कर बोली, प्लीज़ मुझे जाने दीजिए आदित्य, मुझे खुद की रक्षा करना आता है। हमारे देश में इतनी वीरांगनाएं पैदा हुई हैं, अगर वो देश के बारे में न सोचकर खुद के बारे में सोचती तो क्या आज उनका नाम होता। बहुत सोच लिया खुद के बारे में मैंने, बहुत जी लिया स्वार्थ वाला जीवन, अब मुझे दोषियों को सजा दिलवानी है। आदित्य बोला, अगर तुमने फैसला ले ही लिया है तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, पर यह बताओ तुम उन्हें सजा कैसे दिलवाओगी? मुनिया बोली, अभी इस बारे में सोचा नहीं है। आदित्य बोला, तुम गांव जाओगी जरूर, पर परफेक्ट प्लानिंग के साथ मैं कुछ सोचता हूँ। थोड़ी देर बाद मुनिया कहने लगी, मुझे उनको सजा दिलाने का उपाय मिल गया। मैं हवेली के आसपास के सभी गांवों में जाऊंगी, उन परिवारों के बारे में पता करूंगी जिन्होंने अपनी बेटी किसी मजबूरीवश हवेली में ब्याही है। आदित्य बोला, तुम अकेली नहीं जाओगी, इसमें खतरा हो सकता है। मेरा एक विश्वास पात्र है, तुम उसके साथ जाओगी और हवेली के पास वाले गांव में ही उसकी पत्नी बनकर ठहरोगी। और एक बात तुम हमेशा याद रखना, घूंघट में रहोगी जिससे कि कोई तुम्हें पहचान ना पाए। मुनिया बोली, हाँ यह सही रहेगा, पर पहले हम लोग जो मोहिनी दीदी जिस कॉलेज में अमर से मिली थी वहाँ चलते हैं। कॉलेज से हमें मोहिनी दीदी के घर का एड्रेस मिल जाएगा। आदित्य बोला, हाँ ये तुमने सही सोचा। तुम्हें मुझे पता है अमर सिंह किस कॉलेज में पढ़ता था, एक दिन लग जाएगा हमें वहाँ पहुँचने में। मुनिया बोली, तो फिर देर किस बात की, आज ही हम लोग निकलते हैं, मैं बच्चों को तैयार कर लेती हूँ। आदित्य बोला, मैं अपने दोस्त को फ़ोन कर लेता हूँ जिसके साथ तुम गांव में जाओगी। इतना कहकर आदित्य ने लैंडलाइन से कोई नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से बात करने वाले शख्स ने फ़ोन उठाया और आने को तैयार हो गया। आधे घंटे बाद बेल बजी तो मुनिया ने दरवाज़ा खोला। दरवाजे पर खड़े शख्स ने मुनिया को नमस्ते किया और फिर अंदर आ गया। आदित्य उसे देखकर बोला, thank you so much Prakash, अब मेरी पूरी बात सुन लो, उसके बाद तुम कोई फैसला लेना। इतना कहकर आदित्य ने उसे सब कुछ बता दिया और ये भी बोला, इस काम के लिए मैं तुम्हें पचास हजार रुपये दूंगा।
प्रकाश एक घंटे सोचकर बोला, भाई मैं भाभी के साथ जाने को तैयार हूँ, पर मेरी भी एक शर्त है, मैं इसके बदले कुछ नहीं लूँगा। एक तो भाभी इतना पुण्य का काम करने जा रही हैं, उसके साथ मुझे भी थोड़ा पुण्य कमा लेने दो। अगर मैं वहाँ से जिंदा नहीं आ पाया तो मेरे परिवार का ध्यान रखना। आदित्य बोला, प्रकाश ऐसा मत बोलो, तुम दोनों में से किसी को कुछ नहीं होगा। अगर बच्चों को वहाँ खतरा ना होता तो मैं तुम लोगों के साथ चलता और तुम लोगों को कभी अकेला नहीं जाने देता। आदित्य ने फिर एक कार बुक की और फिर सब चल पड़े। मोहिनी के शहर अगले दिन दोपहर में वो लोग कॉलेज पहुंच गए। पहले आदित्य ने कॉलेज प्रिंसिपल से मोहिनी का एड्रेस निकालने की पूरी कोशिश की, पर वो तैयार नहीं हुई। फिर मुनिया ने उन्हें अपने बारे में और मोहिनी और उसकी बच्ची के बारे में हुई सारी बातें बताई कि कैसे उनके साथ अत्याचार हुआ। यह सब सुनकर प्रिंसिपल को बहुत दुख हुआ और वो मोहिनी का एड्रेस देने के लिए तैयार हो गई। एड्रेस लेकर वो लोग उन्हें ढूंढते हुए आखिरकार मोहिनी के घर तक पहुंच गए। मोहिनी के घर की जो झुमकी ने दरवाज़ा खटखटाया तो एक चालीस पैंतालीस साल की औरत ने दरवाज़ा खोला। जैसे मोहिनी मुनिया ने उन मोहिनी के बारे में पूछा तो गुस्से से उस औरत ने दरवाज़ा बंद कर दिया। पर मुनिया कहाँ हार मानने वाली थी, वो बार बार दरवाज़ा खटखटाने लगी। आखिर उस औरत ने दरवाज़ा खोलकर उन सबको अंदर बुला लिया। तभी एक अधेड़ आदमी उनके पास आकर बैठ गया। मुनिया ने पहले दोनों को प्रणाम किया और फिर मोहिनी के बारे में बताया। यह सुनकर मोहिनी के मम्मी पापा वहीं जमीन पर बैठकर उनके सामने रोने लगे। मुनिया और आदित्य ने उन दोनों को हिम्मत दी और अमर सिंह के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार कर लिया। फिर वो लोग वहां से निकल गए। मुनिया आदित्य और अपने बच्चों से आखिरी बार गले मिलकर प्रकाश के साथ अपने खतरनाक सफर पर निकल पड़ी। मुनिया ने गांव की औरतों की तरह कपड़े पहने और प्रकाश के साथ बस में बैठ गई। बस गांव से कुछ मिनट के फासले पर थी। तभी मुनिया ने गर्दन तक लंबा घूंघट काढ़ लिया ताकि कोई उसे पहचान न सके। जैसे ही बस रुकी, प्रकाश और मुनिया अपना सामान लेकर उतर गए। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ जाएं, क्योंकि बहुत जल्दी रात होने वाली थी। वो गांव के अंदर घुस गए। मुनिया को उम्मीद थी कोई ना कोई उन्हें आसरा जरूर देगा, क्योंकि गांव के लोगों के दिल बड़े होते हैं, ये वो समझती थी। प्रकाश ने हर घर का दरवाजा खटखटाने लगा, पर उनके हाथ निराशा ही लग रही थी। थक कर दोनों पुआल के ढेर के पास बैठ गए। तभी एक बूढ़ी औरत पर नजर पड़ी तो वो औरत उनके करीब आकर बोली, कौन गांव से आई हो भाई आप लोग और इस रात में यहाँ क्या कर रहे हो?
मुनिया बोले, हम पास के गांव में रहते हैं, ये हमारे पति हैं, शहर में काम करते हैं, पर मालिक ने काम से निकाल दिया। दो दिन से कुछ खाने को नहीं मिल रहा। एक आदमी हमको बताया कि सुमेर सिंह के यहाँ हमको काम मिल जाएगा, हम बर्तन झाड़ू पोछा सब कर लेते हैं। बूढ़ी औरत बोली, अभी तो रात बहुत हो गई है, हमारा घर पास में है, तुम दोनों वहीं चलो, हम कल सोचेंगे कि तुमको काम कैसे कहाँ दिला सकते हैं। मुनिया बोली, ठीक है दादी, हम आपको दादी कह सकते हैं। बूढ़ी औरत मुनिया के सर पर हाथ फेरते हुए बोली, हाँ हमारी बिटिया। बुढ़िया मुनिया को और प्रकाश को अपने घर ले गई और उनके लिए खाना परोस कर बोली, बिटिया हमारे पास इसे इतना ही बचा है तो तू खा ले और अपने पति को भी खिला दे। मुनिया बोली, पर आप नहीं खाई दादी? बुढ़िया भीगी पलकों से बोली, नहीं बिटिया, हम शाम को ही खा लिए। मुनिया बोली, आप अकेली रहती हैं? बुढ़िया रोते हुए बोली, हाँ बिटिया, एक बेटा और एक बेटी थी पहले। एक दिन हमारा बेटा कहा कहने लगा कि बहन को जो बढ़िया रिश्ता मिल गया है, दहेज में एक रुपया भी नहीं देना, ऊपर से बहन जिंदगी भर ठाट में रहेगी। उसकी बात हम मान लिए। ब्याह के बाद हमें पता चला कि हमारा बेटा पैसे के लालच में बिटिया का विवाह सुमेर सिंह से कर रहा है। हमारा हमको जब इस बात का पता चला तो हम अपने बेटे को बहुत गाली दिए, पर उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा। दो दिन बाद ही वह पैसा लेके शहर भाग गया। हम सुमेर सिंह के यहाँ जाकर उसके आगे हाथ जोड़े, पर हमारी बेटी से उसने मिलने नहीं दिया। अब तो सबको बीते हुए बीस साल हो गया। अब तो हमें लगता है हमारी बेटी अब जिंदा नहीं है, पर यही सुन के सुमेर सिंह कि अब दुनिया में नहीं रहा तो हमारे कलेजे को ठंडक मिलती है बिटिया। मुनिया बोली, सुमेर सिंह नहीं रहा? तो बूढ़ी औरत बोली, हाँ बिटिया, तुम लोग खाना खा लो। मुनिया और प्रकाश खाना खाने लगे। खाने के बाद बूढ़ी औरत उन्हें एक कमरे में ले गई और उनके सोने के लिए बिस्तर लगा दिया। उनके जाने के बाद प्रकाश बोला, ये अमर सिंह और सुमेर सिंह तो सच में राक्षस हैं, वैसे मुझे करना क्या है? मुनिया बोली, अब सिर्फ अमर सिंह है, सुमेर सिंह बहुत शातिर था, उसके आगे अमर सिंह कुछ नहीं है। अब तो मुझे यकीन हो गया मैं अपने मकसद में कामयाब हो जाऊंगी। इसके लिए मैं हवेली जाकर उसके खिलाफ सबूत इकट्ठा करूंगी और आप आसपास के गांव के लोगों से जो वैसे लोगों का पता लगाइए जिन्होंने मजबूरी में अपनी बेटियों को अमर सिंह से ब्याहा था, जिनकी बहू बेटियों की अमर सिंह ने इज्जत तार तार की है। फिर उन्हें अमर सिंह के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार कीजिए। ये काम थोड़ा मुश्किल है, इसलिए आपको शुरुआत मेरे पापा से करनी होगी। जब आप मेरे बारे में बताएंगे तो वो इसके लिए तैयार हो जाएंगे। फिर उनकी मदद से आप और लोगों को जागरूक करने की कोशिश कीजिएगा। इसमें वक्त लग सकता है, इसलिए आपको धैर्य से काम लेना पड़ेगा। प्रकाश बोला, मुनिया मैं इसके लिए तैयार हूँ भाभी जी, हवेली में खतरा हो सकता है, इसलिए आपको भी हर पल चौकन्ना रहना पड़ेगा।
मुनिया बोली, प्रकाश जी मैं संभाल लूंगी, आप भी चौकन्ना रहिएगा ताकि अमर सिंह तक यह बात नहीं पहुंचे। प्रकाश बोला, जी बिल्कुल भाभी जी, अब सो जाते हैं। प्रकाश बेड पर सो गया और मुनिया चादर लेकर जमीन पर सो गई। अगली सुबह मुनिया जो प्रकाश दोनों नहा धोकर तैयार हो गए और प्रकाश मुनिया का घर ढूंढने और उसके पिता से बात करने के लिए वहां से निकल गया। मुनिया बूढ़ी औरत के मदद से एक नौकरानी के साथ अमर सिंह की हवेली में आ गई। कजरी का नाम है ना तुम्हारा? कजरी कहने लगी, तुम्हारा नाम क्या है? कौन कौन काम कर लेती हो और इतना बड़ा घूंघट क्यों काट रही हो? मुनिया बोली, ललिया नाम है हमारा, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े सब कर लेते हैं और हम सुन रहे हैं कि मालिक की नज़र ठीक नहीं, इसी खातिर हम जो घूंघट काट के रहते हैं। अब पेट की आग तो जो बुझाने के लिए आखिरकार यहाँ काम करने के लिए आ ही गए, पेट के लिए तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। कजरी बोली, सबकी यही मजबूरी है, काम सफाई से करना ठीक से। मुनिया बोली, जी मालकिन। कजरी एक पंद्रह सोलह साल की औरत की तरफ इशारा करके बोली, हम मालकिन नहीं है, देख वो है हमारी छोटी मालकिन, जा उनके पैर छू और आशीर्वाद ले। मुनिया बोली, पर वो तो बहुत छोटी हैं। कजरी बोली, तुमको उससे क्या, जाकर किचन में बर्तन धो ले। मुनिया बोली, ठीक है, कहकर किचन में चली गई और बर्तन धोने लगी। धीरे धीरे मुनिया अपने काम से समय निकालकर छोटी मालकिन से बातें करने लगी। छोटी मालकिन को भी उससे बातें करना अच्छा लगता था। एक दिन मुनिया छोटी मालकिन के कमरे में कहने लगी, मालकिन आप बहुत भागों वाली हैं कि आपको ऐसा घराना मिला। हम गरीबन की तो जिंदगी निकल जाती है कमाने में, आराम तो हम लोगों के नसीब में कहाँ है। छोटी मालकिन कहने लगी, हमारा नाम बिंदिया है और रही बात भागों वाली की, तो जब आप इस हवेली में और यहाँ की औरतों पर होने वाले अत्याचार के बारे में आपको पता चलेगा कि यहाँ पर क्या होता है, तब आप भागों वाली हो, आपको जो आपका मर्द आपकी फिक्र करता है, तो भागों वाली तो आप हो। मुनिया कहने लगी, तो आप इसके खिलाफ कुछ करती क्यों नहीं? बिंदिया बोली, हम अकेले क्या कर सकते हैं, यहाँ कितनी औरतों के साथ यही हुआ है, पर कोई भी जो उनके खिलाफ जो आवाज़ उठाई तो अमर सिंह उनको मार देता है। मुनिया दीदी और आदित्य जी के इनके खिलाफ गए थे तो उनको भी मौत के घाट उतार दिया। मुनिया बोली, यह आपको कौन बताया? बिंदिया बोली, कजरी दीदी और बाकी के सब नौकरों के मुंह से सुना है। मुनिया अपना घूंघट उठाते हुए बोली, ये सब झूठ बोलते हैं, मैं ही मुनिया हूँ। बिंदिया बड़े अचरज भरी आंखों से मुनिया को देखते हुए बोली, पर ये कैसे हो सकता है? मुनिया बोली, ये सब लोगों को डराने के लिए अमर सिंह ने झूठी अफवाह फैलाई है। मैं हवेली में बस अमर सिंह को सजा दिलाने के लिए आई हूँ। क्या तुम मेरा साथ दोगी? बिंदिया बोली, पर हम क्या कर सकते हैं? मुनिया बोली, तुम पुलिस के सामने अपनी आप बीती सुनाओगी, बाकी के काम मैं खुद कर लूँगी। बिंदिया बोली, हम तैयार हैं मुनिया दीदी, आप जो बोलेंगी हम वही करेंगे। मुनिया बोली, फिलहाल तो किसी के सामने मेरी सच्चाई जाहिर मत होने देना, मैं सही समय पे तुम्हारी गवाही का इस्तेमाल करूंगी। मुनिया बिंदिया से बात करने में इतनी मगन थी कि उसे अमर सिंह के आने की आहट ही नहीं हुई। अमर सिंह कब से दरवाजे के बगल में खड़ा दोनों की बातें सुन रहा था। जैसे ही मुनिया घूंघट करके कमरे से बाहर निकलने लगी, तभी अमर सिंह उसकी कलाई पकड़कर बोला, कब से मुझे तुझ पर शक था, पर मुझे लग रहा था कि तेरी कभी हिम्मत नहीं होगी यहाँ आने की, पर मुनिया तू तो बड़ी हिम्मत वाली निकली, खुद ही मरने आ गई। मैं आज तो तेरा काम तमाम करके ही रहूंगा। मुनिया चीखते हुए बोली, तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता अमर सिंह। मुनिया की बात सुनकर अमर सिंह जोर से हंसा। फिर उसने मुनिया को जमीन पर धकेलकर उसको पैर से मारते हुए बोला, तुम सारी औरतों की औकात यही है, समझी? मुनिया अमर सिंह को हंसते हुए देखकर कहने लगी, जो करना है वो कर ले अमर सिंह, मुनिया तो जो करने आई है वो करके रहेगी। अमर सिंह मुनिया को और मारने लगा। बिंदिया से जो मुनिया की हालत देखी नहीं जा रही थी। तभी उसे एक बड़ा सा फूलदान दिखाई दिया। उसने वो फूलदान उठाया और हिम्मत करके अमर सिंह के सिर पर दे मारा। अचानक हुए हमले से अमर सिंह बौखला गया और बिंदिया की तरफ बढ़ने लगा। तभी मौके का फायदा उठाकर मुनिया तेजी से बाहर भागी और दीवार से टंगी बंदूक उतारकर कमरे में भागती हुई आई तो देखा कि बिंदिया बेड पर लेटी है और अमर सिंह उसका गला दबा रहा है। बिंदिया ने अमर सिंह की पीठ में गोली मारी। अमर सिंह छटपटाकर वहीं बेड पर गिर गया और फिर खुद को संभालते हुए मुनिया की तरफ बढ़ने लगा। तभी मुनिया ने उसके सीने में एक गोली और उतार दी। कुछ ही देर में अमर सिंह की जो मौत हो चुकी थी, वह मौत की नींद सो चुका था।
बिंदिया मुनिया के गले लगकर रोते हुए बोली, आप तो साक्षात माँ दुर्गा का रूप हो, जिन्होंने अमर सिंह जैसे राक्षस से हम सबको बचाया है। मुनिया बिंदिया को अलग करके बोली, हम सब में माता बसती है, बस उन्हें सही समय पे जगाने की देर है। हम जब तक सहते रहेंगे, इनके जैसे राक्षस हमारा शोषण करते रहेंगे, इसलिए खुद लड़ना सीखो। अब मैं पुलिस को फ़ोन करने जा रही हूँ। मुनिया ने हाल में फ़ोन से जो हॉल में गई और फ़ोन से जो पुलिस को फ़ोन किया और फिर आदित्य को। कुछ ही देर में पुलिस हवेली पहुंच गई और मुनिया को गिरफ्तार करके ले गई। बिंदिया, कजरी और हवेली के बाकी नौकर और गांव के लोगों की गवाही से साबित हो गया कि अमर सिंह गुनहगार था और मुनिया ने जो किया वो बिंदिया को बचाने के लिए किया, इसलिए बिंदिया को बाइज्जत छोड़ दिया गया। तब तक आई आदित्य भी आ गया और कजरी की मदद से बिमला जी को छुड़ा लिया गया। बिमला जी की बताई जगह पे जब खुदाई की गई तो सैकड़ों की संख्या में कंकाल बरामद हुए, जिसमें नवजात बच्चों के भी कंकाल थे। मुनिया यह दृश्य देखकर आदित्य से लिपट कर रो पड़ी। सारे कंकालों का अंतिम संस्कार हुआ और उनकी आत्मा की शांति के लिए बिमला जी ने पूजा करवाई। इधर मुनिया को देखकर उसके पिता भावुक होकर उससे लिपट कर रोने लगे। आदित्य ने मुनिया की मदद से बच्चों के लिए स्कूल खोला, जिसमें बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ आत्मरक्षा के गुण सिखाए जाते थे। शाम को इन स्कूलों में गांव की औरतें और मर्दों को पढ़ाया जाता था। इसके साथ ही उन्हें भी बताया जाता था कि बेटा हो या बेटी होना पुरुष पे निर्भर करता है, ना कि महिला पर। इसका ये फायदा हुआ कि औरतों को बेटी होने पर दिए जाने वाले ताने बंद हो गए। बिमला जी की सलाह से गांव में एक फैक्ट्री भी लगाई गई ताकि गांव वालों को रोजगार के लिए बाहर ना जाना पड़े। आदित्य ने गांव में ही एक अस्पताल खुलवा दिया जिसमें हर तरह का इलाज होता था। मुनिया गांव की औरतों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें घरेलू चीजें जैसे अचार, पापड़, तिलौरी बनाने में मदद करने लगी। इसके साथ ही जिन औरतों को सिलाई में रुचि थी उन्हें सिलाई के लिए सिलाई मशीन और बाकी ज़रूरत की चीज़ें मुफ्त में उपलब्ध कराने लगी। एनजीओ उनकी बनाई चीज़ें और कपड़े शहर में बेचने में मदद करने लगे। मुनिया की वजह से सारे गांव वालों की ज़िंदगी में बदलाव तो आया ही, बिमला जी और बिंदिया जैसी कई औरतें भी अपने हक के लिए लड़ना सीख गईं। गांव की तरक्की देखकर बिमला जी मुनिया का माथा चूमकर बोली, तू सच में भागों वाली है मुनिया, तूने जो कहा वो कर दिखाया। अब सब लोग खुशी से अपनी ज़िंदगी जीने लगे।
मुनिया और आदित्य और उनके बच्चे और बिमला जी का पूरा भरा पूरा परिवार था। बिंदिया को भी उन्होंने अपने साथ रख लिया था। किसी अच्छे से लड़के को ढूंढकर उन्हें बिंदिया का विवाह करना था। तो दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।